गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, ड्राइंग का हमारा टॉपिक शुरू है डिज़ाइन ऑन अ प्लेट। इसके पहले वीडियो में हमने देखा था कि डिज़ाइन किस तरह करना है और अब इस वीडियो में हम देखेंगे कि कलरिंग किस तरह करना है। इस तरह के आपको मैंने दो ड्राइंग्स डिज़ाइंस दिखाए थे, आपने डिज़ाइन किया होगा। अब हम देखते, मैं आपको कुछ एग्जांपल्स दिखाऊंगा कि कलरिंग किस तरह करना है, आप वो देख के कलरिंग कर सकते हो। यहाँ पे ये वाइट प्लेट दिखाई है, उसके ऊपर कलरफुल एक ट्री है और उसके पत्ते जो है वो कलरफुल है। इस तरह आप डिज़ाइन कर सकते हो। यहाँ पे ये दूसरा डिज़ाइन है, इसमें प्लेट जो है वो थोड़ी क्रीम कलर की लग रही है, मतलब थोड़ा सा लाइट कलर उसको दिया है और उसके ऊपर जो डॉट से डिज़ाइन बनाई गई है उसमें जो कलर्स यूज़ किए वो डार्क ही है थोड़े, ताकि वो प्लेट के ऊपर से डिज़ाइन हमें समझ में आ जाए। मैंने आपको बताया था कि ब्लैक एंड वाइट भी आप कर सकते हो, तो इस तरह का डिज़ाइन भी आप कर सकते हो। लेकिन ये डिज़ाइन जो करने वाले, मतलब ब्लैक एंड वाइट जो करने वाले, उनको पहले हमने जो प्लेट कलर सॉरी हमने जो प्लेट ड्रॉ की हुई है उस पर पहले थोड़ा सा लाइट कलर देना पड़ेगा, मतलब वाइट कलर में थोड़ा सा कौन सा भी कलर ऐड करके वो कलर आपको प्लेट पे देना पड़ेगा, ताकि हमारा पेज जो है वो वाइट है। इसलिए प्लेट समझ में आने के लिए उसको थोड़ा कलर देना पड़ेगा लाइट, और फिर ये ब्लैक एंड वाइट या ब्लैक कलर से आपको उसके ऊपर डिज़ाइन करने के लिए आ सकता है। इसके बाद ये डिज़ाइन देखो, ये बहुत ही अच्छा डिज़ाइन किया हुआ है। इसमें ब्लू और ग्रीन कलर देखिए डिज़ाइन बनाया गया है और पीछे ग्रे कलर है। इस तरह का भी आप डिज़ाइन कर सकते हो। इसके बाद मैंने जैसे बताया था वैसा ही ये ये डिज़ाइन है। तीनों प्लेट पे भी लाइट कलर दिया है पीछे और उसके बाद उसके ऊपर जो डिज़ाइन किया है वो डार्क कलर से किया है, ताकि वो डिज़ाइन समझ में आ जाए। तो आप भी इस तरह डिज़ाइन कर सकते हो और उसको कलरिंग कर सकते हो।
ये डिज़ाइन कंप्लीट करके मुझे भेजना है। इसके पहले का जो भी टॉपिक है वो अभी तक किसी ने भी नहीं भेजा है, तो दोनों टॉपिक कंप्लीट करके उसकी फ़ोटो निकाल के मुझे भेज दो। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे।